दोस्तों, आज के हमारी इस video का टॉपिक है वॉट, किलोवाट, के डब्ल्यू एच और यूनिट, ये क्या होता है और इनमें क्या अंतर होता है। दोस्तों, अगर आप कहीं पे इलेक्ट्रिकल में काम करते हैं या फिर इलेक्ट्रिकल कहीं पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको ये चार वर्ड कहीं ना कहीं जरूर सुनाई देंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और वर्ड आपको सुनाई देता है, वो होता है एचपी। तो दोस्तों आखिर ये सब क्या होता है और इनमें क्या अंतर होता है, मैं आज आपको ये पूरा क्लियर करने वाला हूँ। तो दोस्तों हम बिल्कुल आसानी से समझ लेंगे, हम इसको एक उदाहरण से समझ लेंगे। जैसे हम मान लेंगे कि हमारे पास में एक मोटर है, आप मोटर भी समझ सकते हो, कोई सा भी इलेक्ट्रिकल का उपकरण है, पर आसानी से समझने के लिए मैं यहाँ पे एक मोटर बना रहा हूँ। तो दोस्तों जो मैंने मोटर बनाई, ये मोटर किससे चलेगी? ये मोटर हमारी चलेगी इलेक्ट्रिकल की Energy से। इलेक्ट्रिकल Energy का मतलब हम इसको इलेक्ट्रिकल की सप्लाई देके चलाते हैं। तो दोस्तों आखिरकार ये मोटर की कुछ ताकत तो होगी ना। दोस्तों अगर मैं मोटर की ताकत कह रहा हूँ तो इसका मतलब यह है कि आखिरकार इस उपकरण की ताकत कितना है। जरूरी नहीं यहाँ पे अगर मैं मोटर की बात करूँ, इसके अलावा बल्ब भी हो सकता है, बल्ब की ताकत कितनी है। दोस्तों ताकत का मतलब कैसा है, जैसे दोस्तों ये एक इंसान है, इस इंसान की ताकत कितनी है वो मेरे को कैसे पता चलेगा? तो इस इंसान से मैं एक्टिविटी करा के इसकी ताकत का पता करूंगा। कैसे करूंगा? मैं इसको पहले रनिंग कराऊंगा, दौड़ाऊंगा, इससे वेट उठवाऊंगा, तो उससे मेरे को पता चलेगा इस इंसान की ताकत कितनी है। इसी तरह दोस्तों हमारे जो भी इलेक्ट्रिकल के उपकरण होते हैं उसकी अपनी अपनी एक ताकत होती है। जैसे हमारा जो बल्ब है, ये बल्ब कितनी रोशनी देगा, ये इसकी एक ताकत है। तो इसी तरह हमारी मोटर की भी एक ताकत होती है। तो दोस्तों सभी उपकरण की एक ताकत होती है। तो दोस्तों इसी के साथ में आपको यह भी ध्यान रखना है कि हमारा जो भी उपकरण जिसकी ज़्यादा ताकत है वो हमारे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल की Energy को कंजप्शन करेगा। इसको कैसे समझोगे? तो अगर ये इंसान ज़्यादा तेज़ दौड़ सकता है, ज़्यादा लंबे समय तक दौड़ेगा, तो इसको ज़्यादा खाने की जरूरत पड़ेगी। इसी तरह दोस्तों हमारे जो भी इलेक्ट्रिकल के उपकरण है अगर वो ज़्यादा ताकत के है तो उसको हमको ज़्यादा इलेक्ट्रिकल Energy को देना पड़ेगा। तो अभी तक आपको सिर्फ यही समझ में आया कि हमारा कोई सा भी इलेक्ट्रिकल का उपकरण है उस उपकरण को चलाने के लिए हमको उसको एक इलेक्ट्रिकल की Energy देनी पड़ती है और हमारा जितना बड़ा उपकरण होगा उतना ही ज़्यादा वो इलेक्ट्रिकल की Energy को कंजप्शन करेगा। और दोस्तों मैंने जो वाट, किलोवाट, के डब्ल्यू एच और यूनिट, ये जो चारों शब्द लिखे हैं, ये चारों शब्द ही हमारे इलेक्ट्रिकल की Energy से ही जुड़े हुए हैं। नंबर वन हम वॉट की बात करते हैं, आखिर ये वॉट क्या होता है? तो दोस्तों हमारा जो भी डिवाइस है, मतलब जो भी उपकरण है, जैसे मेरे पास एक बल्ब है, इस बल्ब को चलाने के लिए मैं क्या करूंगा, इसको सप्लाई से जोड़ूंगा। तो इसको सप्लाई से जब जोड़ता हूं तो एक तो मैं इसको वोल्टेज देता हूं और एक इसको साथ में मैं करंट देता हूं। तो अगर मैं इन दोनों चीज़ों को ही मल्टीप्लाई कर लूँगा ना तो मेरे पास आ जाएगा ये वाट, और यही वाट हमारे इस उपकरण की नेम प्लेट पर लिखा हुआ मिलता है। तो दोस्तों वॉट का मतलब सिंपल सा यही होता है कि हमारा जो उपकरण है ये उपकरण कितना ताकतवर है। अगर किसी उपकरण के वॉट सात है और किसी उपकरण के वॉट दस है तो हमारा जो दस वॉट का उपकरण है ये हमारा ज़्यादा ताकतवर है और ये दस वाट का उपकरण ही हमारे ज़्यादा इलेक्ट्रिकल Energy को कंजप्शन करेगा। तो दोस्तों अब आपको वॉट पता चल गया, वॉट क्या है, हमारे अप्लायंस की Power है, मतलब हमारे उपकरण की Power है। अब दोस्तों इसके बाद में हम बात कर लेते हैं कि किलोवाट क्या होता है। तो दोस्तों देखिए किलोवाट और वाट दोनों एक ही चीज़ है। कैसे एक ही चीज़ है? तो मैंने आपको बताया कि हमारे जो उपकरण होता है उस उपकरण की सबनी सबकी एक अलग अलग ताकत होती है। तो दोस्तों कोई उपकरण जो होता है उसकी कम ताकत होती है, कोई उपकरण हमारे सिर्फ दस वाट का होता है, कोई उपकरण हमारे एक हज़ार वाट का भी होता है और कोई कोई उपकरण हमारे बीस हज़ार वाट के भी होते हैं। तो हमारे जो उपकरण होते हैं वो उपकरण हमारे बड़े बड़े भी आते हैं। तो जो बड़े उपकरण होते हैं उसको हम किलोवाट में लिख देते हैं।
जैसे अगर दोस्तों एक ये मेरी मोटर है, इस मोटर की जो Power है वो Power है हमारी बीस हज़ार वॉट, ठीक है। तो ये बीस हज़ार वॉट मैं हमेशा इतना बड़ा नाम नहीं बोलूंगा, तो इसको मैं छोटे शब्दों में करने के लिए क्या करूंगा, इस बीस हज़ार वॉट को किलोवाट में बदल दूंगा। आखिर ये वॉट और किलोवाट एक ही चीज़ है, तो आपको सिर्फ इतना सा ध्यान रखना है, जो वॉट है इस वाट को अगर मैं एक हज़ार से भाग लगा दूंगा तो ये हमारा आ जाता है किलोवाट। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं आखिर KWH क्या होता है। तो दोस्तों एक बार KWH को समझने से पहले आप एक उदाहरण को समझ लीजिए, ये आपके काफ़ी काम आने वाला है। दोस्तों अगर कभी भी आपको किसी उपकरण का अगर वॉट को पता करना है ना कि कितने वॉट का है, तो आपको क्या करना है, हमारा जो भी उपकरण है, जैसे अगर मैं बल्ब का उदाहरण लूँ तो इस बल्ब के अंदर मैंने कितने वोल्टेज दिए और मैंने कितने करंट दिया, वो दोनों का अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरा आ जाएगा वॉट, ठीक है। और अगर मेरे को किलोवाट को पता करना है मेरे को किसी भी उपकरण के, तो मेरे को क्या करना है, मेरा वोल्टेज तो है और साथ में मैंने उसके अंदर करंट तो दिया, ये दोनों तो है, पर साथ में मैं इसके अंदर भाग लगा दूंगा एक हज़ार का, तो आ जाएगा मेरा किलोवाट, ठीक है। तो दोस्तों यही हमारा इलेक्ट्रिकल का formula होता है। पर दोस्तों हम सभी को पता है हमारा जो करंट होता है वो करंट दो प्रकार का होता है, एक होता है हमारा एसी और एक होता है डीसी। तो दोस्तों ये फॉर्मूले तो हमारे डीसी के अंदर काम आ जाएंगे, पर अगर हम कहीं भी एसी की बात करेंगे ना तो एसी के अंदर हमेशा हमको करंट के साथ में Power फैक्टर को भी मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। तो Power फैक्टर के ऊपर एक हम अलग वीडियो के अंदर बात करेंगे, तो सिर्फ आपको इतना सा नॉलेज होना चाहिए, ये आपके काफ़ी काम आएगा। अब दोस्तों KWH की बात करें तो KWH में आपको साफ ही दिख रहा है कि हमारा जो KW है इस KW के आगे सिर्फ H लगा दिया और ये हो गया हमारा KWH। तो दोस्तों इसमें दोनों में क्या अंतर है, तो इन दोनों में सिर्फ इतना सा अंतर है। तो दोस्तों जैसे ये मेरी मोटर है, अगर ये मेरी मोटर 20 किलोवाट की है तो मेरी ये मोटर कितने घंटे चली और इसने कितनी इलेक्ट्रिकल Energy को कंजप्शन करा, मतलब हमारी कितनी इलेक्ट्रिकल Energy को इसने खर्च करा, वो हमको पता चलता है KW से। KWH को ही हम यूनिट बोलते हैं। आप इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा कि हम KWH बोले या फिर यूनिट बोले, दोनों एक ही चीज़ है। और हमारे घर का जो बिल आता है, हम बोलते हैं ना कि हमारे घर की कितनी यूनिट आई, मतलब हमारे घर के अंदर कितने KWH आई, ये दोनों सेम ही चीज़ है। तो दोस्तों मैं आपको एक उदाहरण दे रहा था कि मेरी जैसे 20 किलोवाट की मोटर है, तो इस 20 किलोवाट की मोटर हमारी कितनी इलेक्ट्रिकल Energy को खर्च करा वो हमको पता चलेगा KWH के अंदर, मतलब यूनिट के अंदर। जैसे दोस्तों मेरी 20 किलोवाट की मोटर है ना, अगर मैं इसके साथ में घंटे मल्टीप्लाई कर दूंगा कि मेरी मोटर कितने घंटे चली, अगर एक घंटे चली तो मैं एक घंटे को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो हो जाएगा मेरा 20 KW और घंटा एक मल्टीप्लाई करा तो 20 इंटू एक बीस हो गया और एच भी साथ में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 20 KW। इसी तरह दोस्तों अगर मेरी मोटर ये 20 किलोवाट की, अगर मेरी 20 किलोवाट की मोटर अगर दो घंटे चलती है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा 20 इंटू दो मतलब ये 40 हो गया और ये हो जाएगा KWH। मतलब जो KWH होता है वो KWH यह बताता है कि मेरी मोटर ने कितनी इलेक्ट्रिकल Energy को खर्च करा। तो दोस्तों अब हम एक वर्ड के अंदर इन सभी को देख लेते हैं कि वॉट क्या होता है, किलोवाट क्या होता है, KWH और यूनिट क्या होता है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया वॉट क्या होता है, हमारे अप्लायंस की Power होती है। जैसे मेरी ये मोटर है, इस मोटर की ताकत कितनी है, ये मोटर हमारी कितनी Power की है। जैसे मेरी मोटर 20 वॉट की है, 100 वॉट की है, मतलब कि वॉट जो होता है वो वॉट हमेशा उपकरण की ताकत बताता है और जितने ज़्यादा वॉट होंगे उपकरण उतना ही ज़्यादा ताकतवर होगा। और ये जो किलोवाट है, ये किलोवाट और वॉट एक ही चीज़ है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, जिस तरह से हमारा ग्राम और किलोग्राम होता है उसी तरीके से हमारा वॉट और किलोवाट है। अगर मैं वॉट के अंदर 1000 का भाग लगा दूंगा तो वो हो जाएगा मेरा किलोवाट। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में अगर हम KWH की बात करें और यूनिट की बात करें, क्योंकि KWH और यूनिट दोनों सेम ही होता है। तो दोस्तों ये दोनों ही हमारे इलेक्ट्रिकल Energy को कितना कंजप्शन कर रहा वो चीज़ को बताते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी मोटर है, तो इस मोटर को चलाने के बाद में इस मोटर ने मेरी कितनी बिजली को खर्च करा वो हमारा KWH और यूनिट बताते हैं। इस किलोवाट के अंदर ही अगर मैं उपकरण के चलने के घंटे को मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो यह हमारा KWH हो जाता है, मतलब यूनिट हो जाता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों अगर आप कहीं पे इलेक्ट्रिकल या फिर मैकेनिकल फील्ड के अंदर पढ़ाई या फिर जॉब करते हैं तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाकर इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझेंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप गूगल पे जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति इलेक्ट्रिकल से जुड़ा तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।